दोस्तो प्रक्रती आपसे कुछ कहना चाहती है। दुनिया के भीर में, इस भीर के भेर में, भेर जाल में, इस सोड में आप सुनते नहीं। और इस अद्भुत हिर्दय की वीना को आप जिस दिन सुन लेंगे आप बुद्ध के बादे ठहर जाएंगे। आप ठहर जाओ, वो जैसे बुद्ध ने कहा है ठहर जाओ, ठहर जाओ, और ठिठक जाओ, क्या अद्भुत प्रक्रती के द्वारा हिर्दय की वीना बजाई जा रही है। प्रक्रती आप से कुछ कहना चाहती है, आपकी बांस, आप तो बांसरी है और इसके माध्यम से छंद बेह रही है और दुनिया के द्वांद में आप ठसे हैं। दोस्तो प्रक्रती आप से इंद्री के पार कानुभग देना चाहती है, वह टांस्फॉर्मेशन करना चाहती है, इंद्रिया जितने भी आपको सेंस हैं, फाइव सेंस हैं, वह आपकी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। लेकिन वह जो प्रक्रती की हर्दयक की बीना है, जो आपको टांस्फॉर्मेशन कर रही है। जैसे सोनल मान सिंग, बहुत बड़ी ने तांगना, उनका पाउं कट गया, और वह नकली पाउं भी असली पाउं की तरह ठरकने लगी। या तब ही हो सकता है जब वह प्रक्रती के वह अनहद नाद को सुनी होगी वह। जैसे ब्रेल लुई, अंधेरे के कुरुछेतर में उतरा, अंधेरे के गर्ब से रोसनी घिचलिया और ब्रेल लिपी का विश्कार कर दिये। तो उनके सामने जो सामने जो इस्थिती है तो आफद है लेकिन घिर्दय के बीना बजाओ तो अवसर ही अवसर चलकड़ा है। इसी विशय पर मैं एक छोटी सी कविता रखूंगा कि प्रक्रती आपको भेज रही है पांती। पांती मतलब पत्र मैं पांती पर पांती भेज रहा हूं साथी तुम कब आओगे। मैं भेज रहा हूं सब्दों की प्याली में सुन्ने का जाम। मेरे सब्द में उम्झो नहीं, मेरे सुन्ने में बहो, सुन्ने को पियो और जीओ, पांती पर पांती मैं भेज रहा हूं साथी तुम कब आओगे। तो प्रकृति की अनहदनाद को सुने और ये फ्लो जो बह रहा है वो बहे न कुछ कहे न सुने वो बहे ये बह रहा है फ्लो ये आपको गलो कर रहा है और आप गलोरियस हो रहा है आप इस धरा पे संबाद कहने आए हैं बिवाद में नफह से आप समधिया हैं प्रकृति के अद्भुत प्रकृति आपसे कुछ कहना चाहती है और उसको आप सुने और उसको बहने दे धन्यवाद